बेटे के नाम पर टीम इंडिया में हुआ ऐलान तो फूट फूट कर रोने लगे पिता। खुद प्लेयर ने बताया अपने परिवार का हाल। बहुत संघर्ष करने के बाद नीली जर्सी पहनेगा टीम इंडिया का ये प्लेयर। स्टेडियम के बाहर पानी पूरी बेचकर किया है गुजारा। आईपीएल के सोलहवें सीजन में मचाया था धमाल। अब कप्तान रोहित शर्मा की अगुवाई में करेगा डेब्यू। शानदार परफॉर्मेंस का किया वादा। उसको सालों की कठिन तपस्या का फल मिला था। क्रिकेट सीखने के लिए उसने स्टेडियम में पानी पूरी बेची थी। दिन भर आजाद स्टेडियम में खो जाने वाली गेंद को ढूंढता था। जिस कमरे में सफाई कर्मी सोते थे वहां रहकर क्रिकेट के गुर सीखता था। लेकिन उसने हार नहीं मानी, तकलीफों को उठाता रहा, अपने खेल को निखारता रहा और अपने करियर में एक एक कदम आगे बढ़ाता रहा। शनिवार को आखिर वो दिन आ ही गया, उसका सपना पूरा हो ही गया। टीम इंडिया के सेलेक्टर्स ने इस युवा प्लेयर का चयन नेशनल टीम में किया। वो खुशी से उछल रहा था, उसके डेब्यू का सपना पूरा होने वाला था। वो स्थायी तौर पर टीम इंडिया की नीली जर्सी पहनने के लिए तैयार था। वो भावुक हो उठा। परिवार का भी यही हाल था। जब सेलेक्टर्स ने उसके नाम का ऐलान किया तो पिता साथ में थे। पिता भावुक हो उठे, उनकी आंखों से आंसू ही नहीं रुक रहे थे। वो अपने बेटे पर नाज कर रहे थे। माँ भी बेटे की खुशी में शरीक होना चाहती थी, लेकिन वो अपने बेटे से 1600 किलोमीटर दूर थी। फोन पर बात हुई, बेटे पर ढेर सारा आशीर्वाद लुटा दिया, परंतु गले नहीं लगा सकी। ये कहानी युवा बैटर यशस्वी जायसवाल की है। वो सालों संघर्ष करने के बाद टीम इंडिया में जगह पाया है। यशस्वी ने टीम इंडिया में शामिल होने के बाद उस पल की खुशी को लोगों के साथ साझा किया, जिसके लिए यशस्वी सालों से इंतजार कर रहा था। वेस्टइंडीज दौरे के लिए टेस्ट टीम में यशस्वी जायसवाल का चयन होना उसके लिए तो भावुक पल था, लेकिन उसके पिता के लिए कभी नहीं भूलने वाला पल। इसके बारे में बात करते हुए बाएं हाथ के इस विस्फोटक बल्लेबाज ने कहा, मैं अपनी मां से तो अभी नहीं मिला हूं, लेकिन जैसे ही टीम इंडिया में मेरे चयन की जानकारी मेरे पिता को मिली तो वे रोने लगे। मेरे साथ साथ उनके लिए भी ये काफी भावुक क्षण था। ये हमारा सपना था जो पूरा हो रहा है। यशस्वी जायसवाल ने कहा कि डब्ल्यूटीसी फाइनल के दौरान उन्हें कप्तान रोहित शर्मा, virat kohli और अजिंक्य रहाणे जैसे सीनियर खिलाड़ियों के साथ समय बिताने और काफी कुछ सीखने का मौका मिला। सबने एक ही मूल मंत्र दिया कि अपने खेल पर फोकस रखो। यही एक तरीका है खेल के साथ जीवन में आगे बढ़ने और अपने सपने को पाने का। मैं सीनियर खिलाड़ियों के मुताबिक ही अपने प्रैक्टिस पर ध्यान केंद्रित कर रहा हूं और मौका मिलने पर बेहतर प्रदर्शन करना चाहूंगा। आपको बता दें कि यशस्वी जायसवाल के करियर में आईपीएल 2023 का विशेष योगदान है। आईपीएल के सोलहवें सीजन में राजस्थान रॉयल्स की तरफ से खेलते हुए इस खिलाड़ी ने अपनी बेहतरीन और विस्फोटक बल्लेबाजी से सबका ध्यान अपनी तरफ खींचा। इस सीजन में उनके प्रदर्शन को देखते हुए ये लगभग तय हो गया था कि वो जल्द ही टीम इंडिया का हिस्सा बनने वाले हैं। डब्ल्यूटीसी के फाइनल में वो बतौर रिजर्व प्लेयर में इंग्लैंड गए थे, तो वहीं फाइनली वेस्टइंडीज दौरे के लिए टीम में शामिल कर लिया गया। आईपीएल 2023 के चौदहवें मैच की चौदह पारियों में यशस्वी ने पाँच अर्धशतक और एक शतक लगाया, वहीं 625 रन बनाए और सीज़न के पाँचवें टॉप स्कोरर थे। यशस्वी जायसवाल को मौका मिलते ही उनके फैंस सोशल मीडिया पर काफ़ी खुश नज़र आए और जमकर अपनी प्रतिक्रिया दी। उनके फैंस यशस्वी के सिलेक्शन को लेकर काफ़ी उत्साहित रहे। सोशल मीडिया पर मीम्स की बाढ़ सी आ गई थी।